नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल shivaago.com पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, ये देखिए लिंगम है, स्फटिक लिंगम के बारे में। स्फटिक लिंगम के क्या बेनिफिट्स होते हैं? ये प्योर स्फटिक के हैं, ये इंडियन स्फटिक है। ये आपको हमेशा अंदर से कुछ बर्फ़ जैसा क्रैक टाइप का लगेगा और यही इंडियन स्फटिक है, यही इंडियन शिवलिंगम है। ये आपको shivaago.com पे और Shivaago एस्ट्रोलॉजी पे जेन्यून, ऑथेंटिक और लैब सर्टिफाइड मिल जाएंगे आपको। तो इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं ये हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, स्फटिक लिंगम के लाभ शास्त्रों में वर्णित हैं। इसे जो आप बनाएंगे तो आप चांदी का स्टैंड के साथ आप बना सकते हैं, तांबे के स्टैंड के साथ बना सकते हैं। तो वहाँ पे आपका यहाँ तक जो होगा वो पूरा इसे होल्ड करेगा जो आप बनाएंगे तो। तो ऊपर का पोर्शन जो है ऑलमोस्ट आधा ही दिखेगा, क्योंकि ये वजन होता है 200-300 ग्राम का या 150-200 ग्राम का रहेगा। अपनी क्षमता के हिसाब से आप ले सकते हैं। और ऐसा नहीं कि अंगूठे जितना रखें, जब हम लिंगम और जब आप लेते हैं तो ये बड़ा भी होगा तो भी चलता है। पौराणिक मान्यताओं के आधार पर गृहस्थ साधकों को स्फटिक लिंगम की पूजा से अधिक लाभ और मनोवांछित फल मिलता है। अभी ये जो स्फटिक है, इंडियन स्फटिक, ये एक रंगहीन, पारदर्शी, निर्मल और शीत प्रभाव वाला उपरत्न है। और स्फटिक को अन्य नामों से भी जाना जाता है, रॉक क्रिस्टल, क्वार्ट्ज, संस्कृत में सीतोपल, कांचमणि, शिवप्रिय, फिटक, बहुत सारे नाम से जाना जाता है। और इसकी जो प्रवृत्ति होती है वो ठंडी होती है। इसकी मालाओं से अनेक देवी देवताओं का जप किया जाता है। स्फटिक की माला की बात कर रहे हैं। और स्फटिक लिंगम चमत्कारिक shivling का ही स्वरूप है। जिन लोगों के घर में हमेशा कलह मची रखती रहती हो, उन्हें स्फटिक लिंगम की आराधना करनी चाहिए। स्फटिक लिंगम मतलब shivling आपके घर में सुख शांति बनाए रखता है और आपको जीवन में होने वाले बुरे प्रभावों से बचाता है। और ख़ास करके जो भी वक्त महाशिवरात्रि के दिन सच्चे मन से स्फटिक लिंगम की पूजा करता है या महाशिवरात्रि के दिन स्फटिक लिंगम की स्थापना करता है अपने घर में, उसकी भगवान शिव स्वयं रक्षा करते हैं।
vastu shastra के अनुसार स्फटिक लिंगम को घर में रखने मात्र से सारे वास्तु दोष समाप्त हो जाते हैं। घर में सुख शांति लाने के लिए, पति पत्नी के कलह को दूर के लिए स्फटिक shivling की घर में नित्य पूजा लाभकारी मानी जाती है। यह अधिक ऊर्जावान होने के कारण घर की सारी नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर रखता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा बनाए रखता है। ऑफिस, घर, दुकान, मंदिर या तिजोरी में स्फटिक लिंगम के नित्य जलाभिषेक अथवा पूजा से धन्य धान्य में समृद्धि बनी रहती है। अब चूंकि स्फटिक का है, पारद का तो है नहीं, तो आप पंचामृत से भी जलाभिषेक कर सकते हैं, तो ये आपके लिए बहुत कल्याणकारी रहता है। और इसमें इतनी ऊर्जा होती है कि मात्र इसे घर में रखने से ही आपका पूरा घर शुद्ध हो जाता है। और कभी भी जब आप पूजा करते हैं इनकी, तो कभी भी जीवन में धन की कमी नहीं रहती है। शिक्षा के क्षेत्र में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को स्फटिक लिंगम पूजा स्थल पर और पर्स में भी, जो वो छोटे साइज का होता है, आप पर्स में भी रख सकते हो। दरिद्रता, रोग, गरीबी, वास्तु, नकारात्मकता, असफलता, इन सब से बचने के लिए स्फटिक लिंगम का नित्य पूजन करना सर्वश्रेष्ठ माना गया है। पर जल का अभिषेक आपको रोज करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए आप अभिषेक कीजिए। रोज अभिषेक करने के बाद आप इन पे चावल अर्पित कीजिए, काले तिल अर्पित कीजिए, बेलपत्र अर्पित कीजिए यदि हो सके तो। तो आपके घर में कभी भी दरिद्रता तो हंड्रेड परसेंट नहीं आएगी।
तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।